आज चार जून है और हम चार जून से रिलेटेड सभी मोस्ट इम्पॉर्टेंट करंट अफेयर को पढ़ेंगे तथा उससे संबंधित तथ्यों को भी जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार द्वारा डेयरी किसानों के लिए किस योजना को लॉन्च किया गया है? तो 2 जून 2020 को भारत सरकार ने डेयरी किसानों की मदद के लिए किसान क्रेडिट कार्ड अभियान लॉन्च किया है। लगभग डेढ़ करोड़ डेयरी किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड प्रदान किया जाएगा। कितना? डेढ़ करोड़। इस योजना का तहत भारत सरकार उन किसानों को क्रेडिट कार्ड प्रदान करेगी जो दूध उत्पादक कंपनियों से जुड़े हुए हैं। भारत में दुग्ध संघ से जुड़े करीब एक दशमलव सात करोड़ किसान हैं। ये डेयरी सहकारी आंदोलन के तहत पंजीकृत हैं। भारत में कितने दुग्ध संघ से जुड़े हैं? तो एक दशमलव सात करोड़ किसान जुड़े हुए हैं। यह अभियान आत्मनिर्भर भारत का अभियान का एक हिस्सा है। यह योजना उन किसानों को भी पाँच लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त तरलता प्रदान करेगी जो कोविड नाइन्टीन आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शुरू की गई खेलो इंडिया सामुदायिक कोच विकास कार्यक्रम का उद्घाटन किसने किया है? तो बता दें, युवा मामले और खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने खेलो इंडिया सामुदायिक कोच विकास कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। इस कार्यक्रम के तहत पूरे देश में सामुदायिक प्रशिक्षकों और शारीरिक शिक्षा शिक्षकों के लिए 25 दिनों का कार्यक्रम है। कितने दिनों का कार्यक्रम है ये? 25 दिनों का कार्यक्रम है। भारत सरकार ने लोगों को अपने जीवन में फिटनेस को अपनाने के लिए तथा प्रोत्साहित करने के लिए यह कदम उठाया है। यह कदम क्यों उठाया है भारत सरकार ने? तो लोगों में फिटनेस और प्रोत्साहन करने के लिए। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार विश्व में चार में से एक वयस्क सक्रिय नहीं है, यानी कि चार वयस्कों में में से एक वयस्क में सक्रियता नहीं है। उसी को देखते हुए भारत सरकार ने यह कदम उठाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनलैंड में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे चुना गया है या किसे नियुक्त किया गया है? तो रवीश कुमार को फिनलैंड में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। रवीश कुमार उन्नीस सौ पंचानवे बैच के आईएफएस अधिकारी हैं। वह वर्तमान में विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव के पद पर कार्यरत हैं। रवीश कुमार वर्तमान राजदूत वानी राव की जगह फिनलैंड में भारत के राजदूत होंगे। फिनलैंड के प्रधानमंत्री सना मारिन हैं। वहाँ का राजधानी हेलसिंकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया? तो प्रतिवर्ष 3 जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा पहला विश्व आधिकारिक साइकिल दिवस 3 जून 2018 को परिवहन के सरल, किफ़ायती, मनो भरोसेमंद, स्वच्छ और पर्यावरणीय रूप से फिट टिकाऊ साधनों को प्रोत्साहित करने के लिए यह मनाया गया था। इसका उद्देश्य है जीवन को सरल बनाना। बता दें कि नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम में 40% लोग काम पर जाने के लिए साइकिल का उपयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी बिमल जुल्का समिति रिपोर्ट किससे संबंधित है? तो बिमल जुल्का समिति रिपोर्ट फिल्म मीडिया इकाइयों के युक्तिकरण से संबंधित है। इस समिति ने फिल्म प्रमोशन फंड बनाने की सिफारिश की है। इस समिति ने क्या-क्या सिफारिशें की हैं? तो इस समिति ने फिल्म प्रमोशन फंड बनाने की सिफारिश की है। साथ ही इस समिति ने राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम, children's film society of India, films division, Satyajit Ray films आदि के विकास के लिए रोड मैप की सिफारिश की है। समिति ने राजस्व सृजन को बेहतर बनाने और संसाधनों को वित्तीय रूप से आत्मनिर्भर बनाने के उपाय सुझाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूडीज इन्वेस्टर्स सर्विस ने भारत की सॉवरेन रेटिंग को घटाकर कितना कर दिया है? तो बता दें, credit rating agency Moody's Investors Services द्वारा भारत की सॉवरेन रेटिंग को घटाकर बी ए ए थ्री कर दिया है। भारत की बिगड़ती राजकोषीय स्थिति और लो ग्रोथ के कारण भारत की रेटिंग को बी ए ए टू से घटाकर बी ए ए थ्री कर दिया गया है।
बता दें कि बी ए ए थ्री सबसे कम निवेश रैंकिंग रेटिंग है। मूडीज द्वारा भारत की वृद्धि दर 2022 के लिए 8.7 आठ दशमलव सात प्रतिशत निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस महिला हॉकी खिलाड़ी को खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है? तो बता दें, भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान रानी रामपाल को, किसको? रानी रामपाल को खेल रत्न पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की अवधि जनवरी 2016 और दिसंबर 2019 के बीच है। इस अवधि के दौरान रानी रामपाल ने 2017 में महिला एशिया कप जीतने वाली टीम का नेतृत्व किया। उनके नेतृत्व ने 2018 एशियाई खेलों ने रजत पदक रजत पदक जीता था। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के तहत खेल मंत्रालय एक पैनल गठित करती है तथा कई अन्य महासंघों के से प्राप्त नामांकन को शॉर्ट लिस्ट करेगा तथा यह पुरस्कार 29 अगस्त 29 अगस्त को 29 अगस्त के दिन राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है, उसी दिन दिया जाएगा। उसी दिन यह राजीव गांधी खेल पुरस्कार वितरित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वन नेशन वन कार्ड योजना के तहत कितने और राज्यों को शामिल कर लिया गया है? तो वन नेशन वन कार्ड योजना के तहत तीन और राज्यों को शामिल कर लिया गया है। एक जून 2020 को केंद्रीय मंत्रालय द्वारा सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के एकीकृत प्रबंधन पीडीएस में शामिल कर लिया गया है। अब तक यह भारत के सत्रह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में क्रियाशील हो चुका है। भारत कितने राज्यों में? सत्रह राज्यों में। अगस्त तक तीन और राज्यों मणिपुर, उत्तराखंड और नागालैंड को इस क्लस्टर में जोड़ा जाएगा। One nation one ration card का उद्देश्य है कि देश में कहीं भी नागरिकों को खाद्यान्न का कोटा प्रदान कराना। प्रवासी श्रमिकों के अपने घरों में लौटने के बाद यह योजना उनके लिए बहुत मददगार सिद्ध होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत कितने हजार करोड़ रुपए के ऋण को स्वीकृति दी गई है? तो आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत तीन हजार दो सौ करोड़ रुपए के ऋण स्वीकृति की गई है। सार्वजनिक क्षेत्र में बैंक आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत तीन हजार दो सौ करोड़ प्रदान करेंगे सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को। इसमें एमएसएमई को फायदा होगा। यह ऋण एमएसएमई को किराए के लिए अपने खर्चों को पूरा करने, सामानों की खरीद और वेतन की भुगतान में मदद मिलेगा। आत्मनिर्भर भारत अभियान केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आत्मनिर्भर भारत अभियान योजना के तहत 20 लाख करोड़ रुपए के आर्थिक पैकेज की घोषणा करते हुए कहा था कि यह एक साल की मोहलत के साथ ऋण मुक्त कर्ज का प्रावधान किया जाएगा। कितने साल तक? एक साल तक ऋण नहीं लिया जाएगा। ये ऋण वे हैं जो अब सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों द्वारा प्रदान किए जा रहे हैं। किसको प्रदान किए जा रहे हैं? एमएसएमई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिल्ली सरकार ने किस ऐप को लॉन्च किया है? तो दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली कोरोना ऐप लॉन्च किया है। यह एप्लीकेशन शहर में वेंटिलेटर और अस्पताल में बेड से संबंधित सभी आवश्यक जानकारी प्रदान करेगा। हाल ही में ऐसी शिकायत थी कि गंभीर रूप से बीमार कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए इलाज के लिए दिल्ली में पर्याप्त वेंटिलेटर और बिस्तर नहीं है। इसके समाधान हेतु यह एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। दिल्ली में बता दें कि कुल 302 वेंटिलेटर है, इनमें से 210 रिक्त हैं। एप्लीकेशन में जानकारी दिन में दो बार अपडेट किया जाएगा इस एप्लीकेशन में। ये था आज का हमारा प्रमुख करंट अफेयर। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें तथा हमारे चैनल को लाइक और रेड वाला बटन दबाकर सब्सक्राइब करें।